पूरे देश को राष्टवाद का परजी सर्टिफिकेट बांधने वाले, किसी भी बात पर आपको राष्टवाद का सर्टिफिकेट ठामने वालों का असली चाल चरितर और चहरा अभी आपने देखा है। ये लोग पूछते हैं टुकुडे टुकुडे गैंग भारतिये जनता पार्टी से जादा देश द्रोही और भारतिये जनता पार्टी से जादा बड़ा टुकुडे टुकुडे गैंग इस देश में कोई नहीं है। यह हैं इनका असली चाल चरितर और चहरा भारत की भूभागी अखंडता और हमारी संप्रभुता के साथ किसी भी तरह का खिलवार बरदाश्ट नहीं है। उस वीडियो में जैसा कि आपने वीडियो में देखा और हम साजा भी करेंगे उस वीडियो में भारत की जमीन का हिस्सा पाकिस्तान और चीन में दिखाया गया है। हमारी जमीन का हिस्सा चीन और पाकिस्तान के हिस्से में दिखाया गया है। जब आक्रोश हुआ जब लोगों ने दिखा बोलना शुरू किया कि अरे इसमें तो भारत का हिस्सा पाकिस्तान और चीन की सरजमी में दिखा दिया गया है। तो ट्वीट करकर विडियो भागने लगे। तो मुझे तो नहीं लगता कि यह गलती है। यह सिर्फ गुणाः इसलिए नहीं क्योंकि आपने भारत کی संप्रबुता पर सवाल उठा दिया भारत की संप्रबुता के साथ खिलवार किया यह गुनाः इसलिए भी है। क्योंकि इसी सरकार की 2016 में लाई जियो स्पेशल इन्फरमेशन रेगूलेशन बिल के अनुसार, कोई भी सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म, कोई भी सोशल मीडिया एजनसी, कोई भी अगर हमारे नक्षे के साथ खिलवार करता है, तो उसके उपर 100 करोड का फाइन और 7 साल की होती है, अब भारतीय जनता पार्टी में जेल कौन जाएगा, वे डास दबक स्टॉप, जिम्मेदारी किसकी है, प्रधान मंतरी फ्रांस में कसीदे पढ़ रहे हैं, आईटी सेल चरण चुम्बक बनी हुई है, और भारत की अखंडता और भूभागिये संप्रभुता के सा तब ये खिलवार करिएगा, और हम चुप रहेंगे, हम बर्दाश्ट करेंगे इसको, ये आपका असली चाल चरितरो चहरा है, ये इज़त है, और असलियत ये है कि ये आपकी मन्शा है, आप यही करना चाहते हैं, और यही कर रहें आप, इस देश को खंडत कर रहें, इस अगर ये गुना नहीं है, तो क्या है, और आज इस देश के प्रधान मंतरी को, क्योंकि उनके उपर वीडियो बनाया गया था, उनकी पार्टी ने इसको प्लैटफॉर्म पर शेर किया, और भारतिये जनता पार्टी के अध्यक्ष जेपी नडड़ा को इस देश से हाथ जो पहले थोड़ी सीरियसनेस दिखाई जाए कि कैसे ये इतना बड़ा गुना हो गया, दो हिस्से, एक पाकिस्तान को आपने दे दिया, एक आपने चीन को दिखा दिया, ये हो कैसे सकता है, और उसके बाद आप चुप-चाप उसको डिलीट करके भाग जाते हैं, क्योंकि लो झाल